कहने के लिए कोई कठिन सवाल अगर मैं लेके आ जाऊँ आपके बीच में और आप उसको अपने स्तर से करते करते अगर फंस जाएंगे तो उसको आप ये मान लेंगे कि यार ये तो बड़ा कठिन था। सोचिए सोचिए, अगर आप किसी क्वेश्चन में फंस जाते हो और नहीं कर पाते हो तो उसको क्या मान लेते हो, यार ये तो बड़ा कठिन था। दूसरे को भी यही बात बताते हो कि यार ये तो बड़ा कठिन था। तो वैसा ही एक सवाल मैं आपके सामने समाकलन वाला लेकर आया हूँ, जरा इसको देखिए, उसके बाद आप जज करिए कैसा था, ये कठिन था कि नहीं था। देखिए ध्यान से देखिए, पाँच प्लस चार x plus x square d x, इसी का समाकलन करना है। हम्म का समाकलन कीजिए। अब जरा सोचिए आप कि आप इसमें कितने जल्दी से जल्दी सफलता पा जाएंगे। जल्दी से जल्दी इसका आंसर कैसे पाएंगे। मेरी आँख में थोड़ा सूजन है यहाँ पे, यहाँ पे दोनों, तो मेरे आँख पे ध्यान न दे करके आप इस पे ध्यान दीजिए जो मैं पढ़ा रहा हूँ। हम्म तो भाई देखो, इसे देखकर लगता है कि ये कठिन होगा, लेकिन मैं समझता हूँ कि कभी-कभी टेक्निक भी बहुत ज़्यादा आपका काम आसान बना देती है। तो यहाँ पर टेक्निक मैं लगाने वाला हूँ, ध्यान से देखिए क्या टेक्निक है। पहले इसको लिखिए, फिर इसको लिखिए, उल्टा चलिए, इसको, फिर इसको, फिर इसको। तो इसको लिखते समय थोड़ा मेरा हाथ रुक जाएगा, मेरा हाथ रुक जाएगा। पाँच को ऐसे नहीं, पाँच को पाँच मत लिखिए, पाँच को हथौड़ी लेके तोड़ दीजिए। अरे भाई, जब मैं पढ़ाता हूँ, वीडियो बनाता हूँ ना, तभी इस मकान के ऊपर से जहाज गुजरती है, बहुत ज़्यादा शोर होता है। चली गई, चलिए, शायद आपको ऑडियो नहीं जा रही होगी जहाज़ वाली, लेकिन मुझे बड़ी तेज़ सुनाई दे रही थी, मैं डिस्टर्ब था। तो फिर से समझिए, पहले मैंने इसको लिखा, तब इसको लिखा, तब इसकी बारी है पाँच की। तो पाँच को पाँच नहीं लिखेंगे, हथौड़ी से मार के तोड़ देंगे, दो गो टुकड़ा बना लेंगे पाँच का, एक टुकड़ा में चार और दूसरा टुकड़ा में एक। ये भी तो मिला जुला के पाँच है, बोलिए भाई, ये भी तो दोनों मिल के क्या है, पाँच है। पाँच को ऐसे लिख दिया, क्यों लिखा बताता हूँ। यहाँ से यहाँ तक का एक बटा एक्स प्लस चार, एक्स प्लस चार को क्या लिख सकते हैं, एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर और प्लस वन। ठीक है, अब एक्स प्लस टू को क्या मान लेंगे, एक्स प्लस टू को मान लेंगे टी, अवकलन करेंगे डी एक्स बराबर आ जाएगा डी टी। ठीक है, अब ध्यान से देखिए मेरे भाई, एक बटे क्या हो जाएगा T square plus one D T, और ये तो आपको पता ही है, ये किसी का सूत्र है, किसका सूत्र है, टेन इनवर्स टी का है, किसका है, टेन इनवर्स टी प्लस में सी। तो टेन इनवर्स टी की जगह पर टी का मान यही वाला रख दीजिए, एक्स प्लस टू, क्या हो गया एक्स प्लस टू और प्लस में सी, ये हो गया आंसर, ये हो गया क्या आंसर। अब मैं इसके आगे जो सवाल बताऊंगा वो भी बड़ा शानदार होगा, लेकिन उसके पहले मेरा फ़ोन नंबर आप ले लीजिए भाई। अगर आपको मेरी वीडियो से लगता है कि आपका कल्याण हो सकता है, आप पास हो सकते हैं, अच्छे नंबर ला सकते हैं, फेल होने से पास होने में आ सकते हैं, और कम नंबर पाने वाले हैं तो ज़्यादा पा सकते हैं, अस्सी पचासी पाने वाले हैं तो पंचानवे सौ तक जा सकते हैं। भाई मेरे से सहयोग लोगे, मेरा क्लास लोगे तो ज़रूर आगे जाओगे। तो इस वजह से ये फ़ोन नंबर सेव कर लीजिए। मेरी फ़ीस मात्र पाँच सौ रुपये होती है, एक बार देना पाँच सौ रुपये लगेगा। हाँ, डेमो वीडियो देखना हो अगर, लेना ना देना ज़रा देख तो लेना, तो पचास वीडियो फ्री में डेमो वीडियो दूंगा बिना कुछ शर्त रखे। इस नंबर पे व्हाट्सएप पे लिखना पचास डेमो वीडियो भेजिए सर, इस पर व्हाट्सएप पे लिख देना पचास डेमो वीडियो, बस मैं भेज दूंगा। अब अगला सवाल बताता हूँ, ज़रा उस पर ध्यान से देखना, ठीक है, ध्यान से देखना। अगला सवाल ज़रा देखिए, ध्यान से देखिएगा अगले सवाल को भी, बहुत ही उल्टा पलटा काम इसमें करना है। काम है one plus tan square x बटे one minus tan square x, इसी का समाकलन करना है। बच्चे कहेंगे गुरुजी, एक तो बच्चे गलती कर देंगे, कहेंगे ये कास टू एक्स का सूत्र है। अरे चेला, जब माइनस ऊपर रहेगा प्लस नीचे रहेगा तब जाके कास टू एक्स का सूत्र बनेगा। कुछ लोग ना जल्दीबाजी में धौंधिया के गलत कर देते हैं। माइनस ऊपर प्लस नीचे जब रहेगा तब जाके कास टू एक्स का फार्मूला बनेगा, लेकिन ये तो उल्टा चिन्ह ऊपर हो गया ना, माइनस नीचे हो गया, तो अब क्या करोगे? अभी भी एक उपाय है, उपाय करेंगे तो काम बन जाएगा भाई, बस देखिए ध्यान से। उपाय क्या है, ये जो ऊपर वाला अंश है ना, जानबूझ के नीचे झटक दीजिए, तो ऊपर से जब सब कुछ हटा देंगे तो वन बचेगा, और ये बीच में है, रहेगा बीच में, और ये जो ऊपर से हमने हटाया नीचे लाया ऐसे, ठीक है, समझिएगा। अब ये जो कोष्टक में बंद हुआ, हाँ, अब ये जो कोष्टक में बंद है, अब ये है कास टू एक्स का सूत्र। ये कास टू एक्स का नहीं है, ये कास टू एक्स का है, ठीक है। तो अब लिखिए आप एक बटा cos two x d x. एक बटे कास टू एक्स को क्या लिख सकते हैं, sec two x d x, ठीक है। अच्छा, सेक का समाकलन सूत्र क्या होता है, सेक एक्स का समाकलन होता है log tan, log tan pi by four plus x by two, ठीक है। ये सूत्र होता है सेक एक्स का समाकलन, ये सूत्र होता है। तो इसके सूत्र का इस्तेमाल हम इसमें करेंगे टू एक्स वाले में। तो कैसे होगा, ध्यान से देखना। सेक टू एक्स को एक्स समझ लो, टू और एक्स दोनों को मिला के क्या समझना है, एक्स, यानी पूरा फार्मूला यही लिखेंगे, एक्स हटाएंगे, यहाँ पे लिख देंगे टू एक्स, क्या लिख देंगे, टू एक्स, काम हो जाएगा। तो log tan pi by four plus two x by two. अच्छा, एक चीज़ और ध्यान दीजिए, अब टू एक्स को टू एक्स समझिए और एक्स का जो गुणांक होता है वो बटे में आ जाता है शुरुआत में। तो ये जो एक बटे दो आया है ना, ये दो, ये दो बटे में आ जाता है। जब टी मान के लगाओगे, लंबा चौड़ा जाओगे, तब बटे में दो पाओगे। तो टी मान के हम क्यों हल हल करेंगे, हम सूत्र लिख देंगे, सूत्र की मदद से हम कर दिए। तो ये हमारा हो गया आंसर, ये दो दो कट जाएगा, एक बटे दो log tan pi by four plus x, ये हो गया हमारा आंसर, ठीक है। तो ये दोनों सवाल कैसे थे आपके लिए, आपको समझ में आया कि नहीं आया बताइएगा। अगर नहीं आया भाई तो मेरा समाकलन पर पिक्चर बना है, मूवी बना है मेरा समाकलन मूवी देख लेना तुम। दो घंटा चौबीस मिनट का मूवी है, मार धाड़ गाली गलौज एक्शन डायलॉग सब कुछ है उसमें, हंसी मजाक सब है। देखोगे तो समाकलन में हीरो बन जाओगे। बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.